वेल आप सबका फेवरेट टॉपिक डेफिनिटली शुरू हो चुका है इस सीरीज के अंदर कि आप ऑप्शन ट्रेडिंग सीख रहे हैं वेल आप सबसे पहले ध्यान दीजिएगा सीखने में बिगस जितना अट्राक्टिव ऑप्शन ट्रेडिंग लगता है ना मैंने आपको मत पता भी है तब भी वह चूज नहीं कर पाते हैं कि हमें ट्रेड किसमे करना है सबसे पहले मैं ब्रीफ कर देता हूं और फिर आपको बताऊंगा कि आपको किसमें ट्रेड करने में जादा फायदा होगा और आपको किस तरफ ध्यान देना चाहिए तो जब हम ऑप्शन की बात कर रहे हैं अब हमारे पास दो चॉइस होती है या तो मैं अभी हम शॉक की बात कर सकते हैं इंडेक्स की बात कर सकते हैं जादता लोग इंडेक्स में ट्रेड गरते हैं मतलब वो निफ्टी या फिर बैंक निफ्टी में ट्रेड गरते हैं हमने लास्ट वीडियो में डिस में होगा सो ITM ATM OTM की जो भी वाल्यू होगी उसे हम मल्टिप्लाइ कर देंगे लॉट साइज से सो एक्जामपल हंड्रेड है एड़ दमनी एक्जामपल के लिए तो आपको दिखता है कि पच्छुस सो रुपया लगेगा किसलिए अगर आप खरीदना चाहते हो आप्शन को त खर हम एक इंग्जामपल के लिए किसी स्टाक की बात करते हैं और आपको वो स्टाक दिखता है कि भी वो स्टाक है 10,000 रुप 에 और आपके पास 10,000 रुपे नहीं है उसे बाई करने के लिए पर आपके पास एक option आता है कि आप से एक premium दीजिए 100 रुपीज का अगर इसका stock price बढ़ेगा तो यह premium भी बढ़ जाएगा एक्जैंबल के लिए यहां पर यह 50 रुपे बढ़ता है तो यह सीधा 50 रुपे बढ़ जाएगा यह 500 रुपे का हो जाएगा तो अब बहुत सारी लोगों को attractive लगता है और मैं पूरा का पूरा stock क्यों खरीद हूं जब मैं उसके option खरी सकता हूं इन फैक्ट अगर आपको लगता है यह गिरेगा तो लोग option को खरीद लेते हैं यहां पर जब हम बढ़ने पर खरीदते हैं एक basic क्लियर कर रहा हूं कि मैं मान के चलता हूं कई सारे लोग beginner होंगे कि अगर मुझे लग रहा है stock price बढ़ेगा तो हम call option को खरीद लेते हैं और अगर मुझे लगता है कि nifty बढ़ेगा तो मैं buy क्या करूंगा मैं buy कर लूँगा call option को और अगर मुझे लगेगा nifty गरेगा तो मैं buy कर लूँगा put option को सो यह हो गया option को खरीदना पर अगर मेरे अभी भी जो मेरी analysis है वो सेम है कि भी निफ्टी तो बढ़ेगा तो मेरे पस सिर्फ एक ही option निए कि मैं call को खरीदू मैं मेरे पास एक और option आ जाता है कि मैं sell कर दूँ put को क्योंकि put खरीदने वाले का फाइदा कब होगा जब मार्केट गिरेगी बड़ा कर मार्केट ऊपर जाएगी तो इसका नुक्सान होगा इसका नुक्सान तो seller का profit क्योंकि option trading is a zero sum game zero sum game का मतलब क्या होता है कि कि किसी का फाइदा तो किसी का नुक्सान यहाँ पर अगर buyer का न मैं sell कर सकता हूँ call को यह important होता है क्यों important होता है एक बहुत short में बता रहा हूँ अगर आप यहाँ पर call को खरीद के चल रहे हो आपके favor के अंदर ट्रेड जाने की probability 33% होती है और seller के पास हमेशे एक advantage होती है तो यहाँ पर 67% मैं कहारा हूँ चांसे seller के पास जादा है उसका reason आप अगली वीडियो में समझोगे यह जो मैंने लिखा है यहाँ पर 33% 67% इसका reason हम अगली वीडियो में बात करेंगे जिसके अंदर हम theta की बात करेंगे हम आपको Greeks के ओपर training देंगे उसमें हम इसके ओपर detail में बात करने वाले हैं बस मैंन based बायर जादा कमा सकता है अगर मैं बात करूँ capital के उपर पैसा कमाने की तो bail का capital बहुत कम होता है जैसे हमने example दिया था कि अगर किसी को यहाँ पर example है अब निफटी की बाती कर रहे थे तो निफटी का example लेली जेए कि अगर निफटी आपको दिखता है बहीं 18000 रुपे ग अब निफ्टी का मैं फ्यूचर खरीदूँगा तो भई या बहुत पैसा लगेगा अगर मैं निफ्टी को खरीद नहीं सकते हैं इंडेक्स की बात हो रही है अगर मैं निफ्टी का आप्शन खरीदता हूं तो 50 का लॉट है एक्जैंपल के लिए भी मैं आपको बता रहा हूं कि माल लेते हैं आप कहते हो 100 रुपे का उप्शन का प्राइज है तो सिर्फ 5000 रुपे में काम हो गया पर अगर इसे ही आपको बेचना होता यह तो बाई है ऑट यहां पर अगर आप सेलर होते हैं अगर आपको इसे बेचना है आपको कि कम पैसा है तो लोग क्या करते हैं वो सिर्फ बाई करके चलते हैं और उनकी प्रोबाइबिलिटी ओविनिंग कम होती है तो इसलिए जाधा तर जो बाई होते हैं उनका नुक्सान होता है क्योंकि सेलर्स को पता होता है कि वो क्या कर रहे हैं उसके पीछे हम clear कर लेते हैं in the money options add the money options और out of the money options क्या होते हैं तो उसके लिए मैं simply क्या करूंगा सबसे पहले ना मैं आपके लिए हाँ पर option chain खोल देता हूं so option chain आपको nse के उपर मिल जाएगी आप आप गूगल पर जाके लिखेंगे nse option chain तो आपके सामने option chain आजाएगी बिल्कुल ठीक ऐसे ही अब इतने सारे number देखके घबराना नहीं क्योंकि यह numbers आपके friend आपको बहुत कुछ बतानी क्युश्च करते हैं तो आप जब Google पर आपके सर्च करोगे nse की option chain आपको मिल जाएगी उसके बाद जैसी आपने इस पर खोला आपको यहां पर क्या दिखता है nifty देखो सबसे पहले हम यहां पर निफ्टी की option chain की बात कर रहे हैं तो अगर आप सबसे ऊपर आ जाओगे तो यहां पर दिख जाएगा nifty की हम बात कर रहे हैं हम चाहे तो फिन निफ्टी बैंक निफ्टी का भी देख सकते हैं ठीक है expiry आप कौन से expiry की बात कर रहे हैं ठीक है तो निफ्टी चल रही है निफ्टी आज 1150 जो आ गया यह बोला जाएगा add the money तो जहां पर market होती है जहां पर शौक का प्राइज होता है जहां पर आप क्योंगे बैंक निफ्टी होती है तो जहां पर खड़ी है वो add the money हो गया add the money तो इसे हम add the money बोलेंगे अब add the money के अंदर अब यहां पर इसे समझना एक मिनिट क लिए concept समझाना है तो concept समझा देते हैं तो अगर हम बात कर रहे हैं तीन चीज़े हैं at the money दूसरा है out of the money और तीसरा है in the money तो बड़ा सिंपल है सबसे पहले मैं call option की बात कर लेता हूं तो अगर मैं बात करूँगा यहां पर निफ्टी है 18150 एक्जामबल तो यह मेरा हो गया at the money इन फाक जो भी नंबर चल रहा होता उसके आसपास तो निफ्टी के अंदर हर 50 के ऊपर आपको दूसरा strike price देखेगा तो आपको 18150 देखेगा 18100 देखेगा 18200 देखेगा तो 50-50 points difference में strike price चेंज हो जाता है तो add the money हमेशा जो भी price चल रहा होगा उसके पास वाला price हमारा add the money के लाएगा जब हम call की बात कर रहे हैं तो अब call को समझो call option में out of the money के ओगा बाहर जहां तक price अभी नहीं पहुचा है पहुचेगा तो अगर मैं यहां पर लिख दूँ 18200 या 18300 या 400 या 500 ये सब कुछ क्या हो गया यह out of the money हो गया यहां तक price पहुचा नहीं है अच्छा जहां से पहले ही आगे बढ़ चुका है वो इन्दा मनी हो जाएगा अगर मैं 18100 लिख दूँ तो यह इन्दा मनी कहलाएगा क्योंकि यहां से price अल्रेडी निकल चुका है in the case of call option बड़ जैसे ही हम यहां पर बोलते है put option के लिए so add the money हमेशा same रहता है add the money यहां पर भी 18150 ही कहलाएगा पर अब call था बढ़ने की बात यहां पर हम गिरने की बात कर रहे हैं गिरने की बात अब market जहां पर नहीं पहुँची है गिरेगी तो out of the money इसमें बिल्कुल उल्टा हो जाता है जहां पर नहीं पहुँची है अभी गिरेगी तो 18100 पे पहुँचेगी तो यह हमारे लिए out of the money हो गया और हमारे लिए in the money क्या हो गया जहां से already गिर चुकी है तो example 18200 से already वो नीचे है तो यह in the money हो गया यह बड़ा clear करना जरूरी है देखो यह ऐसे हो जाएगा जैसे experience बढ़ेगा ना you already know what is in the money what is out of the money in both call options and port options now समझना क्या है जहां पर प्राइज नहीं पहुचा है वो out of the money है और जहां से प्राइज निकल चुका है वो इंदा मनी है तो जहां पर नहीं पहुचा है वहां पर आप एक तरीके से analysis बोलो बहुत सरे लोग out of the money में speculate करते है स्पेकुलेशन बोलो कि प्राइज अभी 18,150 चल रहा है कोई बोल रहा है जी प्राइज पहुचेगा 19,000 एकस्पाइरी तक तो कोई तो बोल रहा है 19,000 पहुचेगा analysis कहती नहीं कहती तो seller कहाँ ठीक है भईया मेरे से आके न आप खरीद लो call option खरीद लो मैं बेशने के लिए रेडी हूँ आपको call option खरीद लो मैं आपको बेशने के लिए रेडी हूँ और कोई बंदा कहा रहा हाँ अगर यहां पर premium महेंगे होते हैं ठीक है अगर आप premium प्रे कर रहे हो तो premium are not cheap, they are high, they are costly तो यह आपको अभी NSE पर जब option chain देखोगे एक मेरे टेपे clear हो जाएगा तो मैं आपको दिखा ही देता हूँ तो यहां पर हमने जैसी option chain खोली, so you will just see this, मैं से zoom भी कर लेता हूँ थोड़ा सा, क्योंकि आप राम से देख पाएंगे, so अभी इसे मैं याद करने के तरीका बताता हूँ कि अगर price 150 पर है, तो यहां पर आप देखे, call लिखा हुआ है, वहां पर put लिखा हुआ है, so यहां पर सारे के सारे जो भी strike price है, यहां पर जो आपको दिखेगा LTP, मतलब last traded price, यह सारा का सारा आपको जो दिख रहा है, यह call option के premium है, अच्छा option chain की analysis हम अभी आगे करेंगे, ठीक है, तो मैं आपको short में अभी सिर्फ option में in the money, out of the money, और add the money सिखा रहा हूँ, option chain के हिसाब से trade कैसे करना है, बहुत ही मज़धार वीडियो, बहुत ही मज़धार concept है, उसका wait करना है, अब यहां पर put option में जो भी premium है, last traded price तारे आगे, अब महंगा कौन सा होगा in the money होग यह milk महंगा होता है, आपको दू सस्ता होता है, cream महंगी होती है, यह bitter महंगा होता है, तो अगर यहां पर आपको अमूल बेटर मिलेगा, तो महंगा मिलेगा, तो महंगा क्या है, इंदमनी, जितना भी yellow होता है, जितना भी yellow होता हमेशा इंदमनी होता है, और जो white बचा हु 18,000, 17,900, 950, यह सारा मेरे लिए है, इन्दा मनी हो गया, और इनके प्रीमियम यहां पर आ रहे है, 92, 122, 156, 195, तो जितना जादा इन्दा मनी मैं बचाता जाओंगा, उतना 500 बढ़ता जाएगा, ठीक है, और अगर मैं आउट आप दा मनी आता जाओंगा, जैसे कि जहां पर नहीं पहुचा, ठीक है, ठीक है, 18,250 नहीं पहुचा, 47, 8,300 नहीं पहुचा, 30,000 रुपे का है, 18,350 नहीं पहुचा, 19,000 रुपे का है, जितनी दूर जाते रहेंगे, उतना सस्ता हो जाएगा, ऐसे 3 रुपे का है, यह 18,550 का, कॉल आप्शन का, और सिमिलर ली, पुट होता है, याद रखना है, बड़ लोगों का पैसे तो होते नहीं है, तो वो आउट अउट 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 अप्शन ले लेते हैं, अब सेलर जिसने बेचा है, जिसने बोला, भाईया, मैं आपको 19,000 रुपे का बेच दूँगा, एक्जामपल में आपको अगर आपको लग रहा है, निफ्टी जाएगी 19,000 तो खरीद लो, अब 19,000 हमारे लिए डीप आउट अफ दमनी हो गया, आप देखो 19,000 यहां पर है, और इसका जो LTP 0.85 पैसा है, तो 0.85 पैसा पे आपको एक उप्शन मिल रहा है, मुल्टिप्लाइड बाइ, पचास का ल option seller है, उसने सिर्फ यह 85 पैसा मनाना है, अगर यह एक रुपे होता है, एक रुपे की example ले लेते है, 18,800 पे निफ्टी जाएगी, अगर कोई कह रहा है expiry तक, तो seller कह रहा है ठीक है भी, आप मेरे से call option खेल तो मुझे सिर्फ एक रुपे चाहिए, अब बाइर को लगता है एक रुपे में मिल रहा है, आप समझो, बाइर को क्या लग रहा है, कि 18,800 का even example लिया, 18,800 का call option एक रुपे में मिल रहा है, बहुत सस्ता है, कैसे पता आपको सस्ता है, जब निफ्टी ने वहाँ पे जाना होगा, तभी तो वो बढ़ेगा, आपको पता है फाइदा कब आपको फाइदा तब होगा, जब निफ्टी 18,801 रुपे हाईगी, अगर 801 से नीचे close हो गई, तो आपको नुकसान होना है, और अभी निफ्टी कहाँ पर है, अभी निफ्टी है, 18,150, और एकस्पारी के लिए पता है कितने दिन है, सिर्फ दो दिन रह गए, सिर्फ टू चो उसे ये प्रीमियम कमाना है, अगर मैं एक रुपे इंटो पचास कर दूँ तो पचास रुपे मिलेंगे उसे, पर अगर आप उसका margin requirement देखो कि मैं आपको दिखाता हूँ, एक सेकंड में मैं आपको दिखाता हूँ, यह जो मैं आपको बाते बोल रहा हूँ ना, you'll have to understand यहाँ पर मैं example आपके लिए strategy builder खोल के दिखाता हूँ, कि अगर कोई सिर्फ bullish है, वो buy करता है call option, और call option हमने कौन सी बात करी, 18800, ठीक है, यह देखिए, एक सेकंड, तो हम यहाँ पर 18800 की बात कर रहे है, अब आप यहाँ पर देखिए, profit unlimited हो सकता है, एक रुपे का प्रीम unlimited profit हो जाएगा, पर वो यह नहीं समझते कि unlimited profit तब होगा, जब market जाएगी आप break even देखो ना, 18801 रुपे है, जैसे मैंने बोला, पर यहाँ पर अगर वो कहता है, जी मुझे buy की जगा sell करना है, तो वो सिर्फ 50 रुपे कमाएगा, जिसके लिए उसे लगबग 75,000 रुपीस क इसलिए अगर यहीं पर यह 18,000, हम इसे आपके सामने लेते हैं, अगर यह हमारा 18,150 होता, जो कि approximately add the money है, तो margin requirement एक लाख रुपे की है, एक लाख रुपे की, और वो कमाएगा कितना, सिर्फ जितना premium है उतना, तो वो max profit से 4600 कर सकता है, पर उसे से 4600 ही चाहिए, एक लाख लगा के उसे चाहिए 4%, इसलिए आपको समझना है कि आपने एक तो deep, मैं आपको यहां पर क्या समझाने साता हूं, कि deep out of the money में trade नहीं करना, अब क्यों नहीं करना, उसके एक और reason क्या होता है, that is delta, हम delta के लिए बात करेंगे, option Greeks के अंदर, बट यह delta को समझ लो, delta का मतलब क होता है, अगर निफ्टी एक रुपया बढ़ेगा, अगर निफ्टी एक पॉइंट बढ़ेगा, तो आपका premium कितना बढ़ेगा, अब यह समझे, add the money का जो delta होता है, near about 0.5 की आसपास होता है, plus minus, और जो इन्दमनी का होता है, वो 0.5 से लेके, one के close तक जाता है, one तो नहीं में होता है, और out of the money का 0 से लेके 0.5 तक maximum होता है, अगर आपने deep out of the money option खरीद भी लिया, अब example के लिए, आपने या पर देखा, यह example लेता हूँ, आपने 18,800 को call option तो खरीद लिया, निफ्टी चल रहा है, 18,150, मैं कहतों, निफ्टी 50 पॉइंट बढ़ गया, निफ्टी 18, 12,200 चला गया, तो क्या वो एक रुपे का premium 50 रुपे होगा, नहीं होगा, पर अगर यही पर add the money होता, अगर आपका 18,150 का, आपका add the money का call option होता, और यह 50 पंड बढ़ता, तो आपका लगबग 25 पॉइंट आपका क्या बढ़ जाता, आपका premium बढ़ जाता, मैं आपको दिख example के लिए आप देखते हो, add the money का premium कितने का है, तो add the money का call option 92 का है, अगर आपका 92 यहां पर आपको दिख रहा है, इसे हम call की तरफी ले जाते है, तो अगर आप इसे खरीदते हैं, और 50 पॉइंट मार्केट बढ़ती है, तो 50 पॉइंट मार्केट बढ़ने से लगबग 25 अगर यही मुव धीरे धीरे करके आया, तो सब कुछ खतम भी हो सकता है, so now, आपको यह समझना है, अगर आप trade कर रहे हो, so you should avoid out of the money options, आप out of the money में trade कर सकते हो, if you have logics and understanding, but deep out of the money, avoid कीजे, you should take in the money and add the money, क्योंकि इसमें अगर आपको मुमेंट मिलेगा, तो फाइदा जाता म तो आज की वीडियो के लिए इतना काफी है, अभी अगली वीडियो के अंदर ग्रीक समय समझने है, और उसके बाद मैंने बोला, आपको option chain, option strategies, बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है, so अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब के लि आपको लिंक आए बडन में में मिल जाएगा, अगर आपको वीडियो च्छी लगी से शेर जरू कीज़ेगा, अपने पयार देने के लिए लिए कर सकते हैं, अगर आपके बस अभी तक डिमेट अकाउंट नहीं है, तो आप अप्सक्राइब पर जाके फ्री में अपना डिम को लगा सकते हैं, इन फाक्त आप रेफरेंट अंके तुरू भी पैसे कमा सकते हैं, तो लिंक आपको दिस्क्रिप्शन और कमेंट बोक्स में मिल जाएगा, I will see you in the next video, till that time, you go self-made.